नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय। प्रिय मित्रों, साथियों, जीवन का हर क्षण महत्वपूर्ण है, जीवन का हर पल महत्वपूर्ण है, जीवन का हर दिन महत्वपूर्ण है। ये सोच जिस व्यक्ति के दिमाग में है, दिल में है, जीवन में है कि मेरा हर दिन महत्वपूर्ण है और इसी सोच से हर व्यक्ति कार्य करे तो जीवन में कार्यों में सफलता पाने में कोई रोक नहीं सकता। इस बात पर थोड़ा सा सोचिएगा और इस पर काम करके देखिएगा। यदि थॉट प्रोसेस इस भाव से एक्टिवेट हो गए तो सफलता सदा आपका दामन चूमेगी। नमो नारायण। प्रिय मित्रों और साथियों, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूं कि शनि भगवान की कृपा से आप सभी सपरिवार कुशल होंगे। मेरे आराध्य शनिदेव भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन खुशियों से भरा रहे। शनिदेव के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। मित्रों और साथियों, पिछले 40 साल से राष्ट्र के सामने एक संदेश लेकर मैं आया था कि शनि शत्रु नहीं मित्र है, और जीवन का अधिकांश हिस्सा इस राष्ट्र के सामने इस संदेश के साथ बीता कि भगवान शनिदेव से भयभीत होने की जरूरत नहीं। जिसकी हम पूजा करते हैं, आराधना करते हैं, वो हमारे लिए भगवान है मित्रों, इस पे सवाल नहीं होना। और क्योंकि मैं अपने लिए कह रहा हूं तो मेरी आस्था उनके प्रति ईश्वर की तरह है। मैंने अपने जीवन में जो कुछ भी पाया है वो शनिदेव की कृपा से पाया। महादेव का अपना स्थान है, नारायण का अपना स्थान है और शनिदेव का अपना स्थान है। शनि धर्म कर्म गति ज्ञान भक्ति सत्य करुणा साधना समाधि सुख समृद्धि का प्रतीक है। कर्म फल दाता है, भाग्य विधाता है। और मेरा संदेश हमेशा यही रहा है कि शनि शत्रु नहीं मित्र है। शनिदेव से भयभीत होने की जरूरत नहीं है। बस विश्वास करो अपने कर्मों में और शुद्धिकरण करो अपने कर्मों का। कर्म आपके, आपको विश्वास करना होगा और आपके कर्मों में शुद्धिकरण आपको करना पड़ेगा। और शुद्धिकरण का तीन सूत्र है: माता पिता की सेवा, धर्मानुकूल आचरण, राष्ट्र प्रेम। ओम शाम शनिश्चराय नमः। शनिदेव अप्रैल में यानी 30 अप्रैल के आसपास अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में प्रवेश करेंगे 30 साल के बाद। और 30 अप्रैल को शनि अमावस्या महोत्सव भी है। शनिदेव का अद्भुत त्योहार है शनि अमावस्या महोत्सव। और श्री शनिधाम शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी में आपका स्वागत है। मेरे आराध्य का अद्भुत दिन है। करिए शनि भगवान के दर्शन पूजन तेलाभिषेक, संपूर्ण कष्टों से छुटकारा मिलेगा। मित्रों और साथियों, एक महीने पहले बता रहा हूं कि शनि अमावस्या का पावन पर्व है 30 अप्रैल को, और स्वागत है श्री शनिधाम शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी में आपका।
मित्रों साथियों, आपके सामने विषय आज जो है वो तुला राशि का है। तुला राशि वालों के लिए मार्च 2022 का महीना कैसा रहेगा, इस विषय को लेकर आपके सामने आया हूं। मार्च 2022 का महीना तुला राशि वालों के लिए नक्षत्र गणनाओं के हिसाब से क्या संकेत दे रहा है। मार्च के महीने में ग्रह नक्षत्रों की राशि परिवर्तन से आपके किस क्षेत्र में क्या परिवर्तन आएगा, चाहे वो धन हो, कैरियर हो, कारोबार हो, कामकाज हो, परिवार हो, समाज हो, स्वास्थ्य हो, कैसा रहेगा, विस्तार से इस विषय पर चर्चा करूंगा। इस विषय पर आऊं, फलादेश पर आऊं, इससे पहले तुला राशि वालों के लिए ग्रह नक्षत्र गणनाओं का क्या संकेत है, क्या है ग्रह योगायोग, इस विषय पर बात करते हैं। तुला राशि वालों के लिए राशि अधिपति शुक्र माह के आरंभ में चंद्र, मंगल, बुध, शनि के साथ चतुर्थ भाव मकर राशि में संचरण कर रहे हैं। 6 मार्च को बुध कुंभ राशि पंचम भाव में आएंगे और सूर्य और बृहस्पति के साथ संचरण करेंगे। 14 मार्च को सूर्य मीन राशि से छठे भाव, मीन राशि छठे भाव में संचरण करेंगे और 24 मार्च को बुध मीन राशि छठे भाव में आ जाएंगे। राहु वृषभ राशि अष्टम भाव, केतु वृश्चिक राशि दूसरे भाव में संचरण कर रहे हैं और तुला राशि वालों के लिए मार्च के माह में आरंभ में ही चतुर्थ भाव में पंचग्रही योग बन रहा है। माह के अंतिम दिन शुक्र कुंभ राशि पंचम भाव में प्रवेश करेंगे। तो तुला राशि वालों के लिए नक्षत्र ग्रहों का ग्रहों का ये योगायोग है और इसी ग्रह योगायोग के आधार पर तुला राशि वालों के लिए मार्च महीने का राशिफल मैंने लिखा है। ये राशिफल महिलाओं के लिए भी है, पुरुषों के लिए भी है, बुजुर्गों के लिए, बच्चों के लिए। राशिफल का जो आधार है वो चंद्र राशि, नाम राशि पर आधारित, लेकिन गणना करते समय मैंने लगन का पूर्णता ध्यान रखा है। चंद्र राशि से भी और लगन राशि को ध्यान में रखकर तुला राशि वालों के लिए ये फलादेश लिखा है। तुला राशि वालों के लिए मार्च का महीना नक्षत्र गणनाओं के हिसाब से सामान्य रहेगा। शिक्षा संबंधी मसलों के लिए यह महीना आपके लिए शुभ रहेगा। शिक्षा संबंधी कार्य सरलता से पूरे होंगे, पढ़ाई में मन लगेगा। साथ ही जो विद्यार्थी प्रतियोगिता की तैयारी में लगे हैं उन्हें सफलता प्राप्त होगी, लेकिन परिश्रम आवश्यक होगा। कामकाज, व्यवसाय, नौकरी संबंधी क्षेत्रों में अधिक परिश्रम से सफलता की प्राप्ति होगी। कई मोर्चों पर सफलता तो मिलेगी, लेकिन कई मोर्चों पर परिश्रम और मेहनत का वो फल नहीं मिल पाएगा जो आपको मिलना चाहिए। तुला राशि वालों को इस महीने आर्थिक लिहाज से जीवन के थोड़े से खट्टे मीठे अनुभव भी होंगे। व्यवसाय में सफलता मिलेगी, लेकिन परिश्रम की तुलना में सफलता की कमी रहेगी। आर्थिक स्थिति अच्छी रहेगी, लेकिन खर्चों पर नियंत्रण करना आवश्यक होगा। पारिवारिक दृष्टिकोण से भी समय थोड़ा सा सावधानी का संकेत दे रहा है। घर परिवार में समरसता बनी रहे, कड़ी मेहनत और कठिन परिश्रम करना होगा। इस महीने पारिवारिक सदस्यों के बीच में तालमेल बिठाना आपके लिए सफलता का मूल मंत्र रहेगा। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से समय सावधानी का संकेत दे रहा है। यदि आपसे पहले से कोई आपको परेशानी है स्वास्थ्य को लेकर, तो चिकित्सा में लापरवाही नहीं बरतें। तो ये है मोटा मोटा तुला राशि वालों के लिए मार्च के महीने का फलादेश था। अब मैं विस्तार से आपसे चर्चा करूंगा कि शिक्षा के दृष्टिकोण से, कामकाज के दृष्टिकोण से, कारोबार, कैरियर, नौकरी, व्यवसाय, समाज और परिवार स्वास्थ्य के हिसाब से कैसा रहेगा आपका मार्च का महीना। सबसे पहले विद्यार्थियों और युवाओं के लिए शिक्षा का दृष्टिकोण। विद्यार्थियों के लिए शिक्षा के दृष्टिकोण से, युवाओं को कैरियर के दृष्टिकोण से मार्च का महीना सफलता का संकेत दे रहा है, उत्तम लाभ का संकेत दे रहा है। पढ़ाई में मन लगेगा, मन प्रफुल्लित और प्रसन्नचित रहेगा। शिक्षा के क्षेत्र में परिवार का पूर्ण सहयोग प्राप्त होगा और प्रतियोगी परीक्षाओं में मनोनुकूल परीक्षा परिणाम प्राप्त होंगे। लेकिन इस महीने थोड़ी सी मेहनत है विद्यार्थी और युवाओं को, चाहे वो कैरियर हो चाहे एजुकेशन का सेंटर हो, थाली में परोसकर नहीं मिलेगा, इस बात पर ध्यान रखना होगा। उच्च शिक्षा के क्षेत्र में सफलता हासिल होगी। मेडिकल का क्षेत्र में उच्च शिक्षा में यदि कोई विद्यार्थी है तो उन्हें अच्छी सफलता मिलेगी। तकनीकी क्षेत्र, लॉ, मैनेजमेंट, इंटीरियर डेकोरेटर, कला के क्षेत्र में यदि कोई विद्यार्थी अध्ययन कर रहा है तो थोड़ा सा परिश्रम और मेहनत ज्यादा करना पड़ेगा। पूर्णतः मोटा मोटा शिक्षा और कैरियर की बात करूं तो विद्यार्थी और युवाओं के लिए मार्च का महीना अच्छा संकेत दे रहा, बस थोड़े से परिश्रम और मेहनत की आवश्यकता है। नमो नारायण। अब मैं बात करूंगा कामकाज, कारोबार, नौकरी और धन को लेकर। तुला राशि वालों के लिए मार्च के महीने में कैरियर, कारोबार, कामकाज और आर्थिक दृष्टिकोण से नक्षत्र गणना इस बात का संकेत दे रही कि आप मेहनत करेंगे, आप परिश्रम करेंगे, आप संघर्ष करेंगे, पूर्ण फल और लाभ आपको मिलेगा। परिश्रम का पूर्ण फल प्राप्त होगा। सूर्य, बृहस्पति और बुध का कुंभ राशि के पंचम भाव में 6 मार्च से संचरण, पंचम भाव में विराजमान सूर्य बुध बृहस्पति की लाभ भाव पर सप्तम दृष्टि इस बात का संकेत दे रही है कि कामकाज, कारोबार में मेहनत का पूर्ण फल आपको मिलेगा। परिश्रम के अनुकूल पारस्परिक जरूर मिलेगा। बस इस महीने लाभ प्राप्ति के लिए सकारात्मक सोच चाहिए, सकारात्मक प्रयास चाहिए और कार्य सफलता के लिए सुव्यवस्थित रणनीति से कार्य करना पड़ेगा तो सब ठीक ठाक रहे। धन प्राप्ति भी होगी। कामकाज और व्यवसायिक परिस्थितियां अपने अनुकूल करने में आप सक्षम होंगे। शत्रु पक्ष कमजोर होगा। आमदनी के साधनों में वृद्धि से आर्थिक पक्ष सुदृढ़ होगा। बहुत जरूरी है माह के प्रथम दिनों में यानी 6 मार्च तक थोड़ा सा धैर्य, संयम से काम करना होगा, जल्दबाजी से बचना होगा और जल्दबाजी में कोई निर्णय लेना भी नहीं है। 6 मार्च तक पूंजी निवेश कोई भी होगा वो पारिवारिक रजामंदी से होगा मार्च के महीने में। चतुर्थ भाव में मंगल और शनि रुचक और सस नामक पंच महापुरुष योग बना रहे और दसम भाव और सप्तम पूर्ण दशि इस बात का संकेत देगी आपकी कार्य क्षमता में वृद्धि होगी। अपनी रणनीति को स्पष्ट रूप से दूसरों के सामने रखने का आपको मौका मिलेगा और आर्थिक पक्ष सुदृढ़ होगा। पदोन्नति के अवसर मिलेंगे। कारोबारी संबंधों में सुधरता आएगी और आर्थिक स्रोत में वृद्धि होगी। कारोबार में किए गए प्रयास सफल होंगे। कारोबार में गति आने आने से आपको एक नई दिशा मिलेगी। कारोबार में नए नए प्रयोग करने के अवसर मिलेंगे। कारोबार विस्तार का मौका मिलेगा और कारोबार में किए गए प्रयासों से कारोबारी मुश्किलों से पीछा छूटेगा। आप नौकरी में हैं तो नई जिम्मेदारियों के साथ साथ उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे। नए प्रोजेक्ट पर काम करने का अवसर मिलेगा। नौकरी में बॉस आपको अच्छी अपॉर्चुनिटी दे सकते हैं, आपको मौका दे सकते हैं। बॉस की अपेक्षाओं पर आप खरे उतरेंगे।
आपको लाभदायक नई जिम्मेदारियां मिल सकती है और प्रशासनिक पदों में यदि आप कार्यरत हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। परंतु सरकारी और गैर सरकारी कार्य में जो जातक हैं उन्हें एक बात का विशेष ध्यान रखना होगा। बार बार एक कह रहा हूं कि भाई मेहनत करनी होगी, परिश्रम करना होगा, समय की पाबंदी रखनी होगी और जिस कार्य पे आप काम कर रहे हैं उसके प्रति ईमानदारी के साथ लगना होगा। थाली में परोसकर कुछ नहीं मिलेगा, क्योंकि दसम भाव पर शनि मंगल और शुक्र की दृष्टि लाभ का संकेत तो देती है, लेकिन कड़ी मेहनत के बाद। साथ ही कार्य स्थल पर सहयोगियों को साथ लेकर चलना पड़ेगा और बैक बाइटिंग से बचना होगा, अन्यथा बैक बाइटिंग की वजह से और साथियों को साथ नहीं लेने की वजह से अनुकूल परिणाम प्रतिकूलता में परिवर्तित हो सकते हैं। और कि सूर्य छठे भाव में संचरण करेंगे, वो इस बात का संकेत दे रहे हैं कि 14 मार्च के बाद किसी भी तरह का व्यवसाय विस्तार, पूंजी निवेश बिना पारिवारिक सदस्यों की सलाह के नहीं करें और कर्जा लेकर व्यवसाय आरंभ नहीं करेंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, न मना रहेगा। अब मैं बात करूंगा परिवार की, सामाजिक दृष्टिकोण की। तो मार्च के माह में तुला राशि वालों के लिए सामाजिक और पारिवारिक दृष्टिकोण से समय थोड़ा सा उतार चढ़ाव का संकेत दे रहा है। संभव है इस महीने सामाजिक और पारिवारिक मसलों पर उठापटक का सामना करना पड़े। परिवार में पारिवारिक सदस्यों से अनावश्यक वाद विवाद, उठापटक का संकेत नजर आ रहा है। दूसरे भाव में वृश्चिक राशि में केतु का संचरण और चौथे भाव में शनि मंगल की उपस्थिति पारिवारिक मसलों को लेकर समझौतावादी नीति अपने का अपनाने का संकेत दे रही है कि भाई परिवार का कोई भी मसला हो लेट गो करने का मामला रखिएगा, लेट गो की आदत रखिए, ठीक है हो जाएगा, मतलब कि अड़िए मत, जिद मत करिएगा, अन्यथा परेशानी आ जाएगी। जीवन साथी के साथ रिश्तों में तलकीन आए, इस बात पर ध्यान देना होगा। और ससुराल पक्ष और ननियाल पक्ष से कड़वाहट का संकेत नजर आ रहा है, उससे आपको बचना चाहिए। संतान पक्ष को लेकर चिकित्सा में लापरवाही नहीं बरतें और निजी जीवन में रिश्तों को लेकर जल्दबाजी नहीं करिए। अपनों की भावनाओं की कदर करें और इसके साथ ही अपनों की आवश्यकताओं पर भी ध्यान देना होगा। हाँ, यदि आप शादीशुदा है तो जीवन साथी का सहयोग आपको अवश्य मिलेगा और जीवन साथी के सहयोग से पारिवारिक बहुत से मसलों पर आप सुकून और शांति महसूस करेंगे। जीवन साथी आपके कंधा से कंधा मिलाकर चलेगा। बस आपको अपने पारिवारिक सदस्यों और जीवन साथी के साथ खड़ा होना, वो तो आपके साथ खड़े रहेंगे लेकिन आपको उनके साथ खड़ा रहना बहुत जरूरी है। नमन बात करते हैं स्वास्थ्य की। तुला राशि वालों के लिए मार्च की माह की शुरुआत में छठे भाव के स्वामी बृहस्पति पंचम भाव में सूर्य के साथ संचरण कर रहे हैं। बृहस्पति का गोचर स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों से मुक्ति का संकेत तो दे रहा है। अनावश्यक मानसिक तनाव, भय, भ्रम, भ्रांति से पीछा छूटेगा। मन में उत्साह और उमंग के भाव रहेंगे। मानसिक और शारीरिक परेशानी से मुक्ति मिलेगी। फॉल्स इल्यूजन्स, नकारात्मक विचारों से दूर रहने की वजह से, सही सोच, सकारात्मक विचारों की वजह से जीवन में संतुलन, सहजता और सुकून आएगा। फिर भी किसी तरह का कोई इन्फेक्शन हो तो चिकित्सा में लापरवाही नहीं बरती। दैनिक दिनचर्या नियमित रखें, खान पान पर थोड़ा सा ध्यान दें, निराशावादी लोगों से बहुत दूर रहे, आपके लिए अच्छा रहेगा।
सात्विक खान पान, संयमित जीवन शैली अपनाएंगे तो निश्चित तौर पर आप स्वास्थ्य संबंधी परेशान से दूर बने रहेंगे। क्या उपाय करें? तो तुला राशि वाले मार्च के महीने में हर रोज प्रातःकाल नित्य कर्म से स्नान उपरांत भगवान शिव के शिवलिंग पर जल, गंगा जल, थोड़ा सा कच्चा दूध और मिश्री बाल कर, मिश्री डालकर हर हर महादेव का जाप करते हुए अभिषेक करेंगे तो बड़ा शुभ रहेगा। ये हर रोज करें या फिर सोमवार के दिन तो जरूर करें, लेकिन मैं चाहूंगा कि इस महीने हर रोज भगवान शिव के शिवलिंग पर मीठा जल अर्पित करेंगे तो आपके लिए बड़ा शुभ और बड़ा ही अनुकूल रहेगा। नमस्कार। ये था तुला राशि वालों के लिए मार्च के महीने में ग्रह नक्षत्रों का गणनाओं के आधार पर मेरा आंकलन। मित्रों साथियों, आपका अपना हूं, दबाव का कभी स्वभाव नहीं रहा, ना मुझे दबाव, न तर्क, न विवाद। सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपके पास है, मानो न मानो आपकी मर्जी। हाँ, मेरे से कोई भूल हो गई हो तो दोनों हाथ जोड़कर क्षमा मांगता हूं विनम्र भाव से। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि दाती महाराज गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। तीस सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधान गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई, आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं। ऐसा हृदय से आया, लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है Daati Maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों।
मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है, मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें Daati Maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में 2100 रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है। लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि Daati Maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।